Hello friends, Radhe Radhe, हर हर महादेव। मैं मीनाक्षी एक बार फिर से आपके सामने अपने अगले वीडियो के साथ प्रेजेंट हुई हूँ। तो चलिए पहले तो बताइए आप सभी लोग कैसे हैं। I hope you are still happy and healthy. तो चलिए इसी के साथ मैं बताती हूँ आज इस सेशन में हम किस बारे में फोकस करेंगे। जैसा कि कुछ पिछले वीडियोस में हम फॉर्म ऑफ प्ले के बारे में बात कर रहे हैं, जो ओल्डर Children अपने प्ले में इंक्लूड करते हैं, किस तरीके से अपने प्ले को खेलते हैं, क्या-क्या उनके फॉर्म्स हैं। late childhood period में बातें कर रहे थे। लास्ट कुछ वीडियो में हमने उनका कंस्ट्रक्टिव प्ले के बारे में बात जानकारियाँ ली, उनके एक्सप्लोरिंग फॉर्म ऑफ प्ले के बारे में जानकारियाँ ली। आज इस सेशन में हम बात करेंगे उनके collecting form of play. It is one of the form in which the uh, older children uh, feel very uh, happy uh, to include this kind of collecting play uh, in, in their uh, group. So, uh, I hope that will be remain in the session till the end to get the whole information. So let us begin with the session. तो collecting as a form of play increases as childhood progress. जैसे जैसे childhood प्रोग्रेस करती है, ये जो कलेक्टिंग है फॉर्म ऑफ प्ले, ये जो है ये भी एडवांस हो जा, होता जाता है, इंक्रीज होता जाता है बच्चे के अंदर। The reason for this is that it serves as a source of and envy and prestige among the child's gang mates as well as giving pleasure to the collector. तो ये दो तरीके का, दो वजहों से ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ करता है जैसे जैसे childhood प्रोग्रेस करती है बच्चे के अंदर, क्योंकि ये एक तरह का सोर्स होता है जो बच्चों को किसी भी प्रकार का एनवी या फिर प्रेस्टिज फीलिंग कराता है among the child's gang mates, जो भी अपने गैंग मेट्स हैं उनके बीच में। और दूसरा कि by being a collector, by collecting any sorts of things, मतलब they it gives them pleasure, और ये बहुत ज़्यादा प्लेजर फीलिंग देता है, उस बहुत गुड फीलिंग होती है। तो इन कारणों से ये जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज करता है जैसे जैसे बच्चे ग्रोन ओल्डर होते हैं। एट फर्स्ट, पहले तो older children, as it is true of younger ones, collect anything that attracts their attention. तो शुरू शुरू में ओल्डर Children के अंदर भी यंगर Children के तरह ये देखने को शुरू शुरू में मिलता है कि बच्चे कुछ भी जो उनको अट्रैक्ट करते हैं वो कलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि for example rocks, bottle caps, baseball cards, marbles, sea shells etcetera. तो कुछ भी जो उनको अट्रैक्ट किया उसको कलेक्ट करके रख लिया। लेकिन धीरे धीरे gradually they become more selective in their collections. तो धीरे धीरे जैसे बच्चे बड़े होने लगते हैं वो बहुत ज़्यादा सिलेक्टिव हो जाते हैं अपने कलेक्शन को लेके, concentrating on things that are pretty and different from those collected by age mates. तो फिर वो बहुत सिलेक्टिव होके उन चीज़ों को ही कलेक्ट करने की कोशिश करते हैं जो उनके और एज मेट्स ने नहीं किया हो, जो कुछ डिफरेंट हो उनके अलग एज मेट्स के कलेक्शन से। तो उस तरह के सिलेक्टिव और अट्रैक्टिव चीज़ें या डिफरेंट चीज़ें वो कलेक्ट करने में बहुत ज़्यादा सिलेक्टिव होने लगते हैं। However regardless of personal interest and preferences, older children concentrate on things that will give them prestige in the eyes of their friends and they try to get a large a number on these uh, prestigious items as possible. तो यहाँ पे लेकिन ये भी देखा गया है कि अपने पर्सनल इंटरेस्ट या जो उनको उनको अट्रैक्ट कर रही हैं चीज़ें उस उसके बारे में ना सोचते हुए बच्चे उन चीज़ों को कलेक्ट करने में कंसंट्रेट करते हैं जो कि उनके फ्रेंड्स या गैंग मेट्स की नज़र में उनको प्रेस्टीज दिलवाएं या उनको बहुत अच्छा साबित करवाएं या बहुत पॉपुलर बनाएं। और वो वो चीज़ें जो हैं जो प्रेस्टीजियस आइटम्स हैं उन चीज़ों को कलेक्ट करने में वो बहुत ज़्यादा अपना फोकस लगाते हैं। Another way in which collecting among older children differs from that of younger children is that older children arrange the items they collect in some systematic way in specially labelled envelopes और बॉक्सेस। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें तो तो जैसे यंगर Children का अमूमन देखा गया है कि कोई भी चीज़ हुई अमूमन अच्छी लगी बस उठाए लेके आए अपने ड्रॉज वगैरह में डाल दिए रख दिए बस that's it. But ये जो ओल्डर Children होते हैं वो इस चीज़ में भी यंगर Children से काफ़ी डिफरेंट पाए जाते हैं। जब वो कोई भी चीज़ कलेक्ट करते हैं तो उनको काफ़ी अच्छे ढंग से अरेंज करके रखने में उनका फोकस होता है, जैसे कि बहुत सिस्टमेटिक वे में, जैसे कि लेबल्ड एनवेलप्स के अंदर, मतलब जो भी चीज़ें एनवेलप के अंदर हैं क्या चीज़ें हैं उसको अच्छे से लेबलिंग वगैरह करके या बॉक्सेस में बहुत अच्छे से रख के और लेबल्ड करके इस तरह से सिस्टमेटिक और बहुत प्रॉपर वे में वो रखने में ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, so that they can easily be displayed to the age mate, जिससे कि वो बहुत अच्छे से अपने एज मेट्स के सामने उसको डिस्प्ले कर सकें with the accordingly ordering way, systematic way में दिखा सकें, जिससे कि उनकी पॉपुलैरिटी, उनकी प्रेस्टीज और, और भी ज़्यादा बढ़े अपने एज मेट्स के या गैंग मेट्स के सामने। तो इस तरह से हम जाने कि किस तरह से कलेक्टिंग जो as a form of play older children के अंदर होता है वो किस तरह से पॉपुलैरिटी लेता है और उसके अंतर्गत बच्चे किस हिसाब से चीज़ों को सिलेक्टिव वे में कलेक्ट करना चाहते चाहते हैं, किस तरह से प्रेस्टीजियस आइटम्स को कलेक्ट करना चाहते हैं because they want to be good and popular in the eyes of their age mates and gang mates. तो ये उनको बहुत ज़्यादा मतलब एक कहते हैं ना कि बहुत खुशी देता है और बहुत प्रेस्टीज की फीलिंग देता है। तो इस वजह से ये उनके बीच में कलेक्टिंग बहुत पॉपुलैरिटी गेन करता है।
तो I hope you will get the good idea with this with this form of play. So if you like it, please give give a like and uh, thank you for watching my video till the end. I'll be back with the next video, next good video for you. And till then, please take good care of yourself. Bye bye.